हेलो बच्चो वेलकम आल आफ यू यूर वन चैनल मैथमास्टर ठीक है तो हम क्वेशन एक्सामपल 14 सॉल्व करेंगे आज और क्वेशन आपके सामने लिखा है this is the part of part second of example 14 बहुत ही अच्छा क्वेशन है वन अपॉन मांपोन X-1 Up. X-2 is equal to 3 इसको हम हमें solve करना है तो क्वार्ड एक EQUACION isolstars के Л ALC M ले लेके सी को इसको वेक है इसको एक Quadratic और यह cross multiply कर देंगे हम तो किनना जाएगा minus 2 is equal to 3x square minus 6x और बच्चों यहां क्या हो जाएगा इसको इधर लिख लें अरेंज करें तो क्या जाएगा यह उधर ले जाएं तो ऐसे लिख सकते हम 3x square minus 6x plus 2 equal to 0 देखो यह उधर चला जाएगा तो हमने अरेंज करके हैं सरी अब देखो यह middle term है transition से solve नहीं हो सकता है क्योंकि 3 to just 6 और 6 यहां पर है 6 plus 1 करेंगे 6 into 1 तब तो 6 आज़े करेंगे 6 नहीं आएगा तो हम इसे quadratic formula यूज करेंगे solve करने के लिए और यहां पर हम compare करेंगे कि b क्या है देखो a क्या है a is equal to 3 है यहां पर b is equal to with sin minus 6 है and c is equal to क्या है 2 यह value हो इस equation में put करेंगे और यहां से इसकी value root निकाल देखो कैसे x is equal to minus b minus 6 तो क्या हुआ प्लस का 6 minus b की जगा हम minus 6 रखेंगे तो क्या है plus 6 minus plus minus under root b square n 6 का square minus 4 a कितना है 3 into 3 into c कितना है 2 upon divided by okay formula is not correct है गलती से यहां पर formula सही से नहीं लिखा गया मैं दुबार से आपके लिखेंगे तो इसको यह formula divided by 2ab होना चीए था ठीक है तो output करते हैं गहीं देखो x is equal to kya जाएगा minus b यानि minus minus plus 6 plus minus under root b square कितना है बच्चो 6 यानि minus 6 का square minus 6 plus minus 4 ये कितना है आपका देखो एक इतना है आपका a3 तो यहां 3 into 3 और c कितना है c into 3 whole divided by 2 into kya kya 2 into kya 2 into a 3 या आगया ओके जब ऐसा हो जाता हमारे पास अब आप क्या करेंगे इसको तो यहां पर क्या जाएगा x is equal to plus 6 plus minus under root अंदर क्या हो गया minus 6 का square 36 और यहां कितना हो गया 4 into 3 12 into 24 only 6 अब देखो यह आगया हमारे पास तो यह कितना आगया का x is equal to plus 6 plus minus under 36 minus 24 तो 12 तो 12 अब यह वाला part मेरे से कर दो है ना अब देखो यह कितना है रूट 12 को हम क्या लख सकते हैं रूट 12 को लिख सकते है फॉर इंट थी का रूट और फॉर करें नियुक्त है तो रूट तो रूट रूट है का मैं यहां बैल्य पूट करूँ अठीक एक बार हम इसको प्लस करेंगे एक बार माइनस अच्छा, देखो, इसको दुबार से लिए देता हूँ, प्लस 6 प्लस माइनस, ये क्या होगा, 2 रूट 3, 12 के प्लेस पाम क्या लिखिंगे, 2 रूट 3, हमते हैं सिप्लिफाइट करके दिखा दिया आपको, 6, अब एक बार प्लस, एक बार माइनस, तो क्या हो जाएगा, 6 प्ल उसमें से 2, 2 कमन लें, तो अंदर लेका 3 प्लस, रूट 3, अपॉन 6, और यहाँ पर आगा, 3- brushing 3, क्या रूट 3, क्या आधा है, 3, बार माइनस, रूट 3, आपॉन 3, edits, बार माइनस रूट 3 ऐपॉन 3, इस पॉन 3, इस इस, rose, यह जाएंगा हमारे इसको एरेज कर देता है वाल आपार्ट यह होगा हमारा तो क्या जाएगा इसको लिख देए हम सो तो हमने दोनों रूट निकाल देशके बहुत है अच्छा कोशन था प्लीज प्रैक्टिस के जिए घर पर और बिल्कुल टैंसन फ्री हो के मैद कीजिए फिल कीजिए मैद को बहुत मजाएगा ठीक है ओके गाइस से यूँ बाहे है